सारणिकों के प्रगुण, प्रॉपर्टीज ऑफ DETERMINANTS। तो कुछ सारणिक के हम प्रगुण देखेंगे जिसका कि उपयोग करके सारणिक को पूर्णतः बिना प्रसार किए हम उसका उत्तर लिख सकते हैं या फिर उसे हम सरल कर सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार है। जिसमें पहला प्रगुण है कि यदि किसी सारणिक के किसी पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव शून्य हो तो उस सारणिक का मान शून्य होता है। तो उदाहरण के उदाहरण के लिए हम एक सारणिक लेते हैं जो कि तीन बाई तीन या तृतीय कोटि का है। तो इसके अवयव हैं zero zero zero, three four nine और सेवन वन सिक्स। तो यदि इसे आप प्रथम पंक्ति के सापेक्ष प्रसार करें तो आप लिखेंगे zero into determinant four nine one six minus zero into determinant three nine seven six plus zero into determinant three four seven one. तो इसे जब सरल करेंगे तो शून्य के साथ किसी भी संख्या का गुणा कीजिए, आपको शून्य ही मिलेगा। फलस्वरूप इस सारणिक का मान शून्य प्राप्त होता है। दूसरा प्रगुण है कि यदि किसी सारणिक की पंक्तियों को स्तंभों में तथा स्तंभों को पंक्तियों में परस्पर बदल दिया जाए तो सारणिक का मान अपरिवर्तित रहता है। तो मान लीजिए कि सारणिक है delta equal to A one B one C two, A two B two C two और A three B three C three. तब हम लिख सकते हैं कि delta equal to A one into B two C three minus B three C two minus B one into bracket में A two C three minus A three C two plus C one bracket में होगा A two B three minus A three B two. माना कि यह समीकरण एक है। अब मान लीजिए कि पंक्तियों को स्तंभों में तथा स्तंभों को पंक्तियों में बदलने पर सारणिक जो प्राप्त होता है उसे हम डेल्टा डैश से प्रदर्शित कर रहे हैं। तब लिखेंगे कि delta dash equal to determinant A one A two A three, B one B two B three और C one C two C three. अब इसे जब सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा ए वन इंटू ब्रैकेट में होगा B two C three minus B three C two, फिर minus A two into bracket में, B one C three minus B three C one plus A three into B one C two minus B two C one.
तो इसे थोड़ा सरल करें और गुणांकों को यदि हम कलेक्ट कर लें ए वन के साथ, फिर बी वन और फिर सी वन के साथ में, तो आप इसे कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं कि delta dash equal to A one into B two C three minus B three C two minus B one into A two C three minus A three C two plus C one A two B three minus A three B two. माना यह समीकरण दो है। समीकरण एक व दो से यह स्पष्ट है कि डेल्टा डैश और डेल्टा का मान समान है, तो आप लिखेंगे कि delta dash equal to delta. यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि सारणी की पंक्तियों तथा स्तंभों का परस्पर परिवर्तन सारणी के मान को परिवर्तित नहीं करता है। अतः जो गुण हम किसी सारणी की पंक्तियों के लिए सिद्ध करेंगे वही गुण सारणी के स्तंभों के लिए भी सत्य होंगे। इसमें तीसरा प्रगुण है कि यदि किसी सारणी की किन्हीं दो संलग्न पंक्तियों या स्तंभों को परस्पर बदल दिया जाए तो सारणी के मान का केवल चिन्ह बदल जाता है। मान लीजिए कि डिटर्मिनेंट तृतीय कोटि का है A one B one C one, A two B two C two और A three B three C three का। तब हम इसे लिख पाएंगे कि delta equal to A one into B two C three minus B three C two, फिर minus B one into A two C three minus A three C two और plus C one into A two B three minus A three B two, ये ब्रैकेट में होगा। मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। अब मान लीजिए कि प्रथम पंक्ति को द्वितीय पंक्ति में तथा द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति में बदल दिया जा रहा है या बदल देने पर प्राप्त सारणी डेल्टा डैश है। तब हम लिखेंगे delta dash equal to determinant A two B two C two, A one B one C one और A three B three C three. अब इसे सरल करते हैं, प्रथम पंक्ति के सापेक्ष इसका प्रसार करेंगे तो हमें मिल जाएगा ए टू इंटू ब्रैकेट में होगा B one C three minus B three C one, फिर माइनस बी टू ब्रैकेट में है A one C three minus A three C one plus C two bracket में A one B three minus A three B one. इसे यदि आप सरल करें तो इसमें यदि हम माइनस चिन्ह को बाहर ले लें और गुणांक को ए वन बी वन और सी वन निकालने ब्रैकेट में कुछ पद होंगे तो उसे आप इस प्रकार लिख पाएंगे कि माइनस एक सर्पाकार कोष्टक होगा, उसके अंदर हम लिखेंगे ए वन then bracket में B two C three minus B three C two, फिर माइनस बी वन ब्रैकेट में होगा A two C three minus A three C two plus C one bracket में A two B three minus A three B two. ये समीकरण दो। समीकरण एक व दो से यह स्पष्ट है कि delta dash equal to minus delta.
तो यदि किसी सारणी की पंक्तियों तथा स्तंभों का विषमबार परिवर्तन करने पर प्राप्त सारणिक के मान का चिन्ह बदल जाता है, लेकिन समबार परिवर्तन करने पर प्राप्त सारणिक का चिन्ह नहीं बदलता। दूसरी ध्यान देने वाली बात यह कि यदि किसी सारणिक डेल्टा में कोई पंक्ति या स्तंभ n समांतर पंक्तियों या स्तंभों के ऊपर होकर निकाली जाए तो प्राप्त सारणिक बराबर तो प्राप्त सारणिक डेल्टा डैश बराबर माइनस वन का पावर एन डेल्टा होगा। अब चौथा प्रगुण देखते हैं। यदि किसी सारणिक की कोई दो पंक्तियाँ या स्तंभ सर्वसम या आइडेंटिकल हो तो सारणिक का मान शून्य होता है। मान लीजिए कि delta equal to A one B one C one, A one B one C one और A three B three C three है। तो यहाँ पर डेल्टा या सारणिक में प्रथम व द्वितीय पंक्ति सर्वसम है। माना प्रथम व द्वितीय पंक्तियों को परस्पर परिवर्तित करने पर सारणिक डेल्टा डैश प्राप्त होता है, तब हम लिखेंगे डेल्टा डैश इक्वल टू सारणिक A one B one C one, A one B one C one और A three B three C three, और यह डेल्टा के बराबर है। परंतु delta dash equal to minus delta होता है, इसलिए डेल्टा बराबर माइनस डेल्टा। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा two delta equal to zero. प्रगुण तीन का हमने यहाँ पर उपयोग किया है और सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा डेल्टा इक्वल टू जीरो। सारणिक का पांचवा प्रगुण है कि यदि किसी सारणिक की किसी पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयवों को किसी संख्या से गुणा कर दिया जाए तो सारणिक के मान में भी उस संख्या से गुणा हो जाता है। तो मान लीजिए कि एक सारणिक है जिसे हम डेल्टा से प्रदर्शित कर रहे हैं, यह तृतीय कोटि का है, A one B one C one, A two B two C two और A three B three C three, यह इसके अवयव है। तो प्रथम पंक्ति के सापेक्ष यदि आप प्रसार करें तो इसे हम लिखेंगे कि delta equal to A one bracket में है B two C three minus B three C two, फिर माइनस बी वन ब्रैकेट में A two C three minus A three C two plus C one, then bracket में होगा A two B three minus A three B two. अब माना कि सारणिक जिसे हम डेल्टा से प्रदर्शित कर रहे हैं कि प्रथम पंक्ति के सभी अवयवों को हम के से गुणा कर देते हैं और इस प्रकार जो प्राप्त सारणिक है वह डेल्टा डैश है। तब हम लिखेंगे delta dash equal to determinant होगा तृतीय कोटि का K A one K B one K C one A two B two C two A three B three C three, A three B three C three. अब पुनः प्रथम पंक्ति के सापेक्ष इसका प्रसार करते हैं।
तो हम लिखेंगे कि ए वन इंटू ब्रैकेट में होगा के ए वन ब्रैकेट में है B two C three minus B three C two, फिर माइनस के बी वन ब्रैकेट में A two C three minus A three C two, फिर प्लस के सी वन ब्रैकेट में है A two B three minus A three B two. तीनों पदों पर के जो है यह उभयनिष्ठ है, इसे हम कॉमन ले लेते हैं। तो आप लिख पाएंगे के इंटू शेष जो पद है वो उसी प्रकार होंगे, ए वन then bracket में B two C three minus B three C two minus B one bracket में A two C three minus A three C two, फिर प्लस सी वन ब्रैकेट में A two B three minus A three B two. तो इस प्रकार आप लिख पाएंगे कि delta dash equal to K times delta, और यही हमें सिद्ध करना था। छठवां प्रगुण है कि यदि किसी सारणिक में किसी पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव दो राशियों के योग या अंतर हो तो उस सारणिक को उसी क्रम के दो सारणिकों के योग या अंतर के रूप में लिखा जा सकता है। तो एक सारणिक हम लेते हैं डेल्टा, जो कि तृतीय कोटि का है, और ये है, इसके जो अवयव हैं कुछ इस प्रकार हैं, A one plus alpha one, B one plus beta one, C one plus gamma one, A two B two C two, A three B three C three. तब यदि हम प्रथम पंक्ति के सापेक्ष प्रसार करें पूर्व नियमों का उपयोग करके, तो कुछ इस प्रकार की राशि हमें प्राप्त होगी। A one plus alpha one ये एक ब्रैकेट में होगा इंटू दूसरे ब्रैकेट में B two C three minus B three C two, फिर माइनस एक ब्रैकेट में होगा B one plus beta one, दूसरे ब्रैकेट में होगा A two C three minus A three C two, फिर प्लस एक ब्रैकेट में हम लिखेंगे C one plus gamma one, दूसरे ब्रैकेट में होगा A two B three minus A three B two. तो इस प्रकार यहाँ पर जो A one plus alpha one के साथ में पदों का गुणनफल है, इसी प्रकार आगे भी दो पदों पर है, तो इनको अलग-अलग क्रम में व्यवस्थित कर लेते हैं और हम कुछ इस प्रकार लिख पाएंगे। A one into B two C three minus B three C two minus B one into bracket में है A two C three minus A three C two, फिर plus C one then again bracket A two B three minus A three B two plus इसके बाद जहां पर हमने A one minus B one और प्लस सी वन लिखा था, उसी क्रम में अल्फा वन फिर minus beta one plus gamma one होगा, शेष पद पूर्वानुसार होंगे। तो इस प्रकार इसको हम सारणिक में लिख सकते हैं। यह भी तृतीय कोटि का सारणिक होगा जिसके अवयव कुछ इस प्रकार है। पहला सारणिक A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three plus अगला सारणिक alpha one plus beta one plus gamma one, A two B two C two और A three B three C three.
तो अब सातवां प्रगुण देखते हैं, जहाँ पर कथन कुछ इस प्रकार है। यदि किसी सारणिक की किसी पंक्ति या स्तंभ के प्रत्येक अवयव में किसी दूसरी पंक्ति या स्तंभ के संगत अवयवों को किसी एक ही राशि से गुणा करके जोड़ या घटा दिया जाए तो सारणिक का मान अपरिवर्तित रहता है। तो मान लीजिए कि एक सारणिक है डेल्टा और यह भी तृतीय कोटि का है, अवयव कुछ इस प्रकार है। A one B one C one A two B two C two और A three B three C three. मान लेते हैं कि ये एक है। अब मान लीजिए कि द्वितीय पंक्ति के अवयवों को लैम्डा से गुणा करके प्रथम पंक्ति के संगत अवयवों में जोड़ा जाता है और इस प्रकार प्राप्त सारणिक डेल्टा डैश है। तब हम लिख सकते हैं कि डेल्टा डैश बराबर determinant A one plus lambda A two B one plus lambda B two और C one plus lambda C two. फिर दूसरा रो है A two B two C two और तीसरा रो है A three B three C three. तो प्रगुण छह में हमने देखा था कि इस प्रकार के सारणिक को दो अलग अलग सारणियों के योग या अंतर के, तो इस प्रकार के सारणिकों को दो अलग अलग सारणिकों के योग या अंतर के रूप में लिखा जा सकता है। तो प्रगुण छह का इस्तेमाल करके हम लिख सकते हैं कि सारणिक A one B one C one, A two B two C two और A three B three C three plus lambda into इसमें दूसरा सारणिक है A two B two C two, A two B two C two और A three B three C three. प्रगुण पाँच में हमने ये पढ़ा था कि यदि किसी सारणी के किसी पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव को किसी राशि से या किसी संख्या से गुणा कर दिया जाए तो सारणिक के मान में भी उस संख्या से गुणा हो जाता है। तो इस प्रकार जो सारणिक हमें मिलेगा ये A one B one C one, A two B two C two और A three B three C three plus lambda into zero. Zero इसलिए होगा क्योंकि चौथा प्रगुण में हमने पढ़ा था कि यदि किसी सारणी की कोई दो पंक्तियाँ या स्तंभ सर्वसम या आइडेंटिकल हो तो सारणिक का मान शून्य होता है। हमने ये देखा कि प्रथम और दूसरी पंक्ति की जो राशियाँ हैं वो वो आइडेंटिकल है, सर्वसम है, इस वजह से दूसरा जो सारणिक है उसका मान शून्य प्राप्त हुआ। और आगे सरल करने पर आपको मिल रहा है A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, ये एक सारणिक के अवयव है जो कि डेल्टा के बराबर है। अब इसका आठवां प्रगुण है कि यदि किसी सारणिक डेल्टा के चर x वाले अवयव x में बहुपद हो और x के स्थान पर a लिखने पर डेल्टा का मान शून्य हो जाता है तो x माइनस ए डेल्टा का एक गुणनफल होता है।
चूँकि डेल्टा के चर x वाले अवयव x में बहुपद हैं, इसलिए डेल्टा का प्रसार भी x में एक बहुपद होगा। अब चूँकि x equal to एक रखने पर डेल्टा का मान शून्य हो जाता है, इसलिए x equal to ए प्रसार से प्राप्त बहुपद का एक गुणनखंड होगा। इसका नौवां प्रगुण कुछ इस प्रकार है कि यदि किसी पंक्ति या स्तंभ के अवयवों और किसी अन्य पंक्ति या स्तंभ के अवयवों के सहखंडों के गुणनफलों का योगफल शून्य होता है।
तो इसके लिए हम यह मान लेते हैं कि माना कि delta equal to A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two और सी थ्री। अब यदि सारणिक के प्रथम पंक्ति के अवयव के सहखंड निकाले जाए, अर्थात ए वन का सहखंड तो आप लिखेंगे B two, B three, C two, C three. इसी प्रकार ए टू का सहखंड, ए टू का जो सहखंड है ये B three, C three, B one, C one, और इसी प्रकार ए थ्री का सहखंड ये आपको मिल जाएगा बी वन, सी वन और ये बी टू, सी टू। अब मान लीजिए कि हम इनके द्वितीय पंक्ति के अवयवों B one, B two, B three से संगत गुणनफलों का योगफल ज्ञात करते हैं, अर्थात बी वन के साथ में ए वन का सहखंड, तो ये B two, B three, C two, C three plus B two, B three, B one, C three, C one और फिर बी थ्री अंत में B one, B two, C one, C two. इसे हम आगे सरल करते हैं। सारणी को कैसे गुणा करते हैं या कैसे सरल करते हैं आपको पता है। तो B one, B two, C three minus B one, B three, C two plus B two, B three, C one minus B one, B two, C three plus B one, B three, C two minus B two, B three, C one. देखिए B one, B two, C three यहाँ पर है और यहाँ पर, ये दोनों कैंसिल हो गया। B one, B three, C two ये ऋणात्मक है और ये धनात्मक है, कैंसिल हो गया। ये पद धनात्मक है, ये पद ऋणात्मक है, कैंसिल हो गया। तो अल्टीमेटली आपको मिल रहा है शून्य, और यही हमें सिद्ध करना था।
तो ये सारणिक है, इसको हम गुणधर्म, ये एक सारणिक दिया गया है, इसको हम सारणिक के गुणधर्म का उपयोग करते हुए सरल करेंगे। तो ये वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर आपको यह पता है कि ये इकाई के घनमूल हैं और इसके संदर्भ में जो गुणधर्म है यह आपको पता होना चाहिए। उसमें से एक यह कि one plus omega plus omega square equal to zero होता है और दूसरा कि omega cube equal to one होता है। तो इससे आप यह डिराइव कर सकते हैं कि omega square equal to one upon omega हो जाएगा। आप तिर्यक गुणा करेंगे तो मिल जाएगा ओमेगा क्यूब। तो इसी तरीके से आप लिख सकते हैं omega equal to one upon omega square. तो ये जो तीन प्रॉपर्टी है उसका उपयोग हम इसको सरल करने के लिए कर सकते हैं। तो देखिए कि यदि आप कॉलम वन में कॉलम टू और कॉलम थ्री को ऐड करें तो one plus omega plus omega square मिलेगा। इसी प्रकार omega plus omega square plus one मिलेगा और omega square plus one plus omega मिलेगा। तो पहला जो कॉलम है इसमें one plus omega plus omega square equal to zero, तो ये पूरा का पूरा कॉलम ज़ीरो हो जाएगा। और आपने सारणिक के गुणधर्म में पढ़ा है कि यदि किसी सारणिक का कोई रो या कॉलम शून्य हो तो सारणिक का मान शून्य होता है। तो इसे हम लिख रहे हैं कि कॉलम वन, ये column becomes column one plus column two plus column three से, तो डेल्टा का मान अपरिवर्तित रहेगा। कॉलम वन तो ये one plus omega plus omega square और फिर omega plus omega square plus one और omega square plus one plus omega. दूसरा ये ओमेगा और ये ओमेगा स्क्वायर, ये ओमेगा स्क्वायर और ये वन और ये वन और ये ओमेगा। तो ये one plus omega plus omega square equal to zero होता है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा zero omega omega square, zero omega square one और ज़ीरो वन ओमेगा, और इसका मान शून्य होगा क्योंकि आप पढ़ चुके हैं कि किसी सारणिक के एक स्तंभ या पंक्ति के सभी अवयव शून्य हो तो सारणिक का मान शून्य होता है। तो ये हमने एक गुणधर्म का उपयोग किया। या फिर आप मान लेते कि ये समीकरण एक है, तो एक में अभी हम लोगों ने कॉलम को ऐड किया था ये इस तरीके से, अब हम लोग रो को ऐड करते हैं। तो ये रो वन है, ये रो टू है और ये रो थ्री है। तो one plus omega plus omega square यहाँ पर भी मिल रहा है और यहाँ पर भी ओमेगा स्क्वायर, सॉरी यहाँ पर ओमेगा ओमेगा स्क्वायर वन और ये ओमेगा स्क्वायर वन और ओमेगा मिल रहा है। तो यहाँ पर भी आप योग करेंगे तो पहला जो रो है यह शून्य हो जाएगा। तो हम लिख रहे हैं कि row one becomes row one plus row two plus row three. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा डेल्टा इक्वल टू ये one plus omega plus omega square और ये आपका ओमेगा है और यहाँ पर ये ओमेगा स्क्वायर। इसी प्रकार omega plus omega square plus one, ये ओमेगा स्क्वायर और ये वन, फिर यहाँ पर Omega square plus one plus omega और ये वन और ये ओमेगा। तो ये one plus omega plus omega square ये तीनों अवयव यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर है। तो इस तरीके से इसका मान हो जाएगा शून्य शून्य शून्य, ये ओमेगा ओमेगा स्क्वायर और वन, ओमेगा स्क्वायर वन और ये ओमेगा। तो इस तरीके से इस सारणिक में भी पूरा पंक, एक पंक्ति का पूरा अवयव शून्य है तो सारणिक के गुणधर्म से सारणिक का मान शून्य होगा। तो इस तरीके से भी आप अन्य प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। अगला एक सारणिक दिया गया जो कि तृतीय कोटि का है, इसके अवयव हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो मान लेते हैं कि यह डेल्टा के बराबर है और आपने यह देखा है कि सारणिक को सामान्य तरीके से प्रथम पंक्ति या स्तंभ के सापेक्ष प्रसार करके भी हल कर सकते हैं और दूसरा कि हम संक्रिया का उपयोग करके भी सरल कर सकते हैं। तो इसमें संक्रिया को लगाकर सरल करना ज़्यादा आसान होगा और वो कुछ इस तरीके से देखिए। यदि आप दो में एक को घटाएंगे मिल जाएगा एक, पाँच में चार को घटाएंगे मिल जाएगा एक और आठ में सात को घटाएंगे मिल जाएगा एक। तो इसका मतलब ये कि दूसरा कॉलम जो है वो एक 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 होगा। इसी प्रकार यदि ये कॉलम थ्री में कॉलम टू को घटा दें तो तीन में दो घटाएंगे मिल जाएगा एक, छः में पाँच घटाएंगे मिलेगा एक और नौ में आठ घटाएंगे मिल जाएगा एक। तो दूसरा और तीसरा कॉलम हमारा एक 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 हो चुका है। इसका मतलब ये कि कॉलम दो और कॉलम तीन ये दोनों सर्वसम या आइडेंटिकल है। और आपने यह पढ़ा है कि सारणी के गुणधर्म में कि किसी सारणी के दो पंक्ति या दो स्तंभ सर्वसम हो या आइडेंटिकल हो तो सारणी का मान शून्य होता है। तो उस तरीके से हल कर सकते हैं। तो चलिए हम इस पे लिखेंगे कि column two becomes column two minus column one. इस पूरे कॉलम में इसको घटाएंगे और इस कॉलम में इसको घटाएंगे और C three column three becomes column three minus column two. तो यहाँ से इसका मान डेल्टा अपरिवर्तित रहेगा one four seven. C two minus C one, तो ये two minus one, five minus four और एट माइनस सेवन। इसी तरीके से three minus two, six minus five और नाइन माइनस एट। जो संक्रिया हमने यहाँ पर लिखा है वो हम परफॉर्म कर रहे हैं। इसे आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा एक चार सात, दो में एक गया एक और यहाँ पर भी एक और यहाँ पर भी एक, एक एक एक। तो ये यहाँ पर आपको दो स्तंभ या दो कॉलम सी टू और सी थ्री समान मिल चुके हैं। तो आप लिखेंगे जीरो। चूंकि सी टू व सी थ्री सर्वसम है और आप यह जानते हैं कि दो कॉलम या दो रो आइडेंटिकल होते हैं तो सारणी का मान शून्य होता है। या फिर आप दूसरी विधि का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर हमने कॉलम ऑपरेशन अप्लाई किया है, आप रो ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे कि सात में अगर आप चार को घटाते हैं मिल जाएगा तीन, आठ में पाँच घटाएंगे मिल जाएगा तीन, और नौ में छः घटाएंगे मिल जाएगा तीन। तो ये पूरा अवयव तीन हो जाएगा। इसी प्रकार ये जो आपका रो टू है इसमें रो वन को घटा दीजिए, चार में एक घटाएंगे तीन, पाँच में दो घटाएंगे तीन, छः में तीन घटाएंगे तीन। तो रो टू और रो थ्री आइडेंटिकल हो गया, तब भी आपको इस सारणिक का मान शून्य मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि row two becomes row two minus row one और row three becomes row three minus row two. तो ये डेल्टा इक्वल टू ये row one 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 two three इसी प्रकार रहेगा। रो टू चार ऋण एक, पाँच ऋण दो, छः ऋण तीन, और ये सात ऋण चार, आठ ऋण पाँच, नौ ऋण छः। आगे सरल करेंगे, एक दो तीन, तीन तीन तीन, तीन तीन तीन। तो देखिए कि ये रो टू और रो थ्री दोनों आइडेंटिकल है, तो इक्वल टू जीरो होगा, चूंकि रो टू व रो थ्री सर्वसम है और आपने यह पढ़ा है, सर्वसम है, और आपने यह पढ़ा है कि सारणी के किसी भी दो पंक्ति स्तंभ सर्वसम होते हैं तो सारणी का मान शून्य होता है। और इसमें एक तीसरी विधि की आप सामान्यतः प्रथम पंक्ति के सापेक्ष प्रसार कर दीजिए, आपको सारणी का मान शून्य प्राप्त हो जाएगा।